दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका। मैं DILIP SINGH और आप देख रहे हैं बीइंग सेवर यूट्यूब चैनल। और बहुत ही खुशी की बात है दोस्तों कि हमने फाइनली इस स्नेक को रेस्क्यू कर लिया। बहुत ही सुंदर सांप है, देख सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से कि जिस तरीके से हम जीव जंतुओं को बचाने, साथ ही साथ इंसानों के लिए भी वेलफेयर का काम कर रहे हैं, हमें आपके सपोर्ट की बहुत बहुत ज़रूरत है। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने में आपका बिल्कुल भी कोई खर्च नहीं है। आप केवल एक बटन दबाएंगे, हमारे लिए वो बहुत बड़ी बात होगी। हम लगातार दिन रात प्रयास कर रहे हैं कि हमारे द्वारा जीवों की और इंसानों की जान बचाई जा सके। बहुत सारी जानकारियाँ इंसानों तक पहुँचाएँ ताकि वो इन जीवों को ना मारें और अपना भी जान सेफ रख सके। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हम इस सांप के बारे में आपको जानकारी देते हैं। ये सांप बहुत ही खूबसूरत होता है। इस सांप का नाम है black headed Indian royalsnake, जिसको शाही सांप या फिर सूर्यमुखी सांप भी कहा जाता है। ये भारत में सारे राज्यों में पाया जाता है, जैसे राजस्थान है, दिल्ली है, उत्तर प्रदेश के पश्चिमी इलाके, कानपुर के आगे के एरियाज़ में दिखाई पड़ता है। ये मध्य प्रदेश के कुछ ज़िलों में पाया जाता है। ऑरेंज कलर में ब्लैक स्ट्राइप से ये बहुत ही खूबसूरती इसके अंदर दिखाई पड़ती है। इसके बारे में राजस्थान में दोस्तों एक बहुत बड़ी बात कही जाती है, वो मुझे तो मिथ्या लगती है, सच नहीं लगता है। वहाँ पर ये कहना है इसके बारे में कि आ, ये सांप जो लोग रखते थे उनके घर में धन वैभव और पैसे की कभी कमी नहीं होती थी। इसी मिथक के कारण, इसी बात के कारण सपेरे और मदारी का ये बहुत ही फेवरेट सांप होता है। वो इसको रखने का प्रयास करते हैं, इसको पकड़ने का प्रयास करते हैं। सरकार भी अपनी तरफ से ऐसे जीव जंतुओं को बचाने का प्रयास करती है, कैप्टिविटी से निकालने का प्रयास करती है। ये भी दोस्तों वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अंडर ये शेड्यूल्ड क्रीचर है, शेड्यूल्ड रेप्टाइल है। फिर भी दोस्तों हमने इसको रेस्क्यू किया। इसकी हालत अभी काफ़ी ख़राब है। इसके नाक के पास आप देख सकते हैं काफ़ी चोट लगी हुई है, क्योंकि पिटारी में रखने के कारण इसके ये ठोकर मारते हैं और वो लकड़ी की पिटारी से इनको खरोच लगती है। तो दो तीन दिन की रिकवरी के बाद जल्दी ही ये ठीक हो जाएगा और हम इसको पर्यावरण में छोड़ देंगे जहाँ पर ये आराम से रह सकेगा। दोस्तों देख सकते हैं काफ़ी एक्टिव भी है ये और बहुत ही सुंदर सांप है। एक बार छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे फिर से है कि आप प्लीज़ हमारे चैनल से जुड़ें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जिसमें आपका कोई पैसा नहीं लगेगा और हमें बहुत बहुत खुशी मिलेगी।
अगर आप हमारे इस प्रयास को एक लाइक, एक शेयर और एक सब्सक्राइब देंगे। काफ़ी दिनों से हम लगे हुए हैं। दोस्तों, हमको दिखावा नहीं करने आता है, डायलॉग्स नहीं आते हैं, बहुत अच्छे से बोलना नहीं आता, लेकिन एक चीज़ जो मुझे आती है वो सांपों के प्रति प्यार, रेप्टाइल्स और एनिमल्स के प्रति प्यार है। उनको बचाना चाहता हूँ मैं, उनका, उनको इंसानों से और इंसानों को भी इन जीवों से बचाना चाहता हूँ। इसी प्रयास को लेकर दोस्तों मैं आगे बढ़ रहा हूँ। आप सबका सपोर्ट चाहिए। जिस तरीके से इस सांप का रेस्क्यू किया हमने, ऐसे ही हम भविष्य में भी बहुत सारे जीव जंतुओं और इंसानों को बचाना और उनको इन जीवों के बारे में जानकारी देना चाहते हैं। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। काफ़ी मेहनत हम लोग कर रहे हैं लगातार। दोस्तों, इस सांप के सूचना मिलने की कहानी कुछ ऐसी है कि हमारे मित्र शक्तिमान सिंह जो कानपुर में टाटा जनरेटर्स में काम करते हैं, उनकी मुलाकात एक सपेरे से हो गई सड़क के किनारे, जो कि सांप को लिए हुए था। जैसे उन्होंने सांप को देखा, उनको मेरा ख्याल आया और उन्होंने मुझे तुरंत फ़ोन किया। हमने इन्फॉर्म इन्फॉर्मेशन ली और उस सपेरे से बात की और उससे मिलने पहुँचे। जब मिलने पहुँचे तो हमें यह सांप दिखाई पड़ा, जैसा कि आप हमारे पीछे वीडियो में देख सकते हैं। हमने उसको काफ़ी समझाया, क्योंकि लोगों को ये लगता होगा कि हम सपेरों का या ऐसे लोगों का रोजी रोटी छीनते हैं। दोस्तों, हमारा ऐसा बिल्कुल भी मकसद नहीं है। हम चाहते हैं कि वो कम से कम ऐसे जानवरों को, ऐसे सांपों को पकड़े और रोजी रोटी कमाने के लिए दूसरे साधन खोजें। फिर भी हमने उसको समझाया और फाइनली उससे हम इस सांप को रेस्क्यू करके लाए और रिज़ल्ट आप सामने देख सकते हैं, ये सांप आज़ाद है और कुछ ही दिनों में ही अपने पर्यावरण में रिलीज़ कर दिया जाएगा। दोस्तों, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। एक बार छोटी सी फिर रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और जय हिंद।